दोस्तों, जिस बात को सुनने के लिए आपके कान तरस रहे होंगे, उसकी अपडेट आ गई है। एक बार फिर से खांसार में खून की नदियां बहेगी और देवा और पिर्थवी राज एक दूसरे के दुश्मन कैसे बनते हैं और आगे जाकर कहानी में कितने बड़े केमिय और रोकी भाई की एंट्री का कौन सा बड़ा सच सामने आएगा। उसकी अपडेट आ गई है। जी हाँ, दोस्तों सलार की बहुत जल्द शूटिंग स्टार्ट होने वाली है और बताया जा रहा है कि सलार की शूटिंग को जून 2024 में स्टार्ट किया जाने वाला है। और वहीं पर शांत नील अपने एक इंटर्व्यू में कहते हैं। सलार को continue करेंगे। और ये इंडिया के एतियास का सबसे बड़ा यूनिवर्स बनेगा। दोस्तों आपको बताता चलूँ के सलार ने सारे रिकॉर्ड तोड दिये हैं और इंडिस्ट्री को इतना बड़ा कलेक्शन करके दिया है जिसके बारे में कोई सोच भी नहीं सकता। और अब तो सलार को नौर्थ में भी अच्छा प्यार मिल रहा है। गैटी गेलक्सी के ओनर मनोच देसाई कहते हैं सलार के सारे शोस हाउसफुल चल रहे हैं और डंकी को कोई भी देखने नहीं आ रहा है। और वहीं अब तो संडे की कलेक्शन और ज्यादा आने वाली है। उपर से विंटर विकेशन भी स्टार्ट होंगे। इसका मतलब सलार 1000 किरोड कमाने के लिए तयार है। और इस बार जवान और पठान के बाद साउथ की सलार 1000 किरोड कमा कर इंडिया की पहली एक्शन मूवी बन जाएगी जिसके आसपास कोई रिकॉर्ड नहीं आ सकता। इ इस बार जो रेकॉर्ड बनाएंगे उसको कोई भी तोड नहीं पाएगा। इस बार पूरी दुनिया में सलार नंबर वन बन गई है जिसका कोई मुकाबला नहीं कर सकता और बाहु बली के बाद परबास अन्ना सलार से एक नया एतियास लिखेंगे जिसको तोड पाना अब काफी मुश्किल लग रहा है।